तो दोस्तों, hardik pandya का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें hardik pandya कुछ कहते हुए नजर आ रहे हैं और उन्होंने गुस्से में कुछ ऐसा वर्ड यूज कर दिया जो उन्हें नहीं करना चाहिए था और वो stump mic में रिकॉर्ड हो गया। जी हाँ दोस्तों, stump mic में रिकॉर्ड हो गया, उसके कारण उन्हें बहुत लोग ट्रोल भी कर रहे हैं। दोस्तों, ऐसा क्या कह दिया उन्होंने, आइए आपको वीडियो में बताते हैं।
दोस्तों, ये पूरा इंसिडेंट 11वीं ओवर का है। 11वीं ओवर के आखिरी बॉल पर जब हर्षल पटेल लॉर्कन टकर को बॉल डालते हैं, स्लो डिलीवरी होती है और बॉल जाकर उनके पैड को लग जाती है। वहाँ पर हर्षल पटेल तो अपील करते हैं पर अंपायर का कोई रिएक्शन नहीं था। उस दौरान लॉर्कन ने एक रन चुरा लिया। उस समय ईशान किशन के पास बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी होता है उन्हें रन आउट करने का, पर यहाँ पर इतना easy chance Ishan Kishan miss कर जाते हैं। यहाँ पर hardik pandya तो खुश नहीं दिखाई दिए ईशान किशन के इस थ्रो पर। हर्षल पटेल कन्विंस कर लेते हैं पांड्या को रिव्यू लेने के लिए, पर यहाँ पर hardik pandya को रिव्यू नहीं लेना होता क्योंकि एक रिव्यू ऑलरेडी वेस्ट हो चुका है, आखिरी रिव्यू बचा होता है, बट हर्षल के कहने पर वो भी यूज़ कर लेते हैं और रिप्ले में देखने के बाद बॉल ऑफ साइड जा रही होती है, मतलब यहाँ पे भी not out था, तो ये रिव्यू भी वेस्ट हो गया। जिसके बाद hardik pandya को बहुत गुस्सा आता है हर्षल पटेल और ईशान किशन के ऊपर और गुस्से में कुछ ऐसा कह देते हैं जो कि stump mic में रिकॉर्ड हो गया। हालांकि उन्होंने ये सब गुस्से में कहा, पर ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो नीचे दिए गए लिंक पर जाकर आप देख सकते हैं। hardik pandya को आप बेहतरीन कप्तान मानते हैं तो वीडियो को लाइक करके हमें ज़रूर बताएं।